Good morning, how are you all? I hope you all are fine. Students, तो हमारे नब बहुत जल्दी exams भी होने वाले हैं, ठीक है? बहुत जल्दी आपको schedule पता चल जाएगा, आपके पास syllabus जाएगा, उसके according हम लोग चलेंगे, ठीक है? आज हम start करेंगे rhymes से, हमारी rhymes पी आईगी, औरल में, understood? तो यह देखो, यह आपके book है आपके पास, rhymes and गीत, इसका page number 15 निकालेंगे, हिंदी rhymes में, हिंदी rhymes में आप page number 15 निकालिए, ओके? और heading देखी क्या है? प्रणाम, heading क्या है? प्रणाम, प्रणाम का मतलब क्या होता है? किस क्या है, ठीक है न? तो कोई आता है, तो आप ऐसे welcome करते हो, सब का respect देते हो, कोई भी बड़ा आता हम लोग उसको प्रणाम करते हैं पैर्जू के प्रणाम करते हैं या तो हाथ जोड के प्रणाम करते हैं नमस्ते करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं और आपको करना चाहिए अगर आप नहीं करते हो तो इसको आपको करना है ठीक है जो आज आपका टापि प्रणाम यह उसी से रिलेटिड है देखो यह बच्चे कैसे प्रणाम कर रहे हैं देखो सब लोग अशिरवाद दे रहे हैं न मम्मा पापा दादी बाबा ठीक है तो ऐसे ही आप भी करोगे तो सब का अशिरवाद आपको मिलेगा और अशिरवाद बहुत अच्छा मिलता है उससे हम लोग बहुत आगे जाते हैं तो आपको क्या करना है आपको सब को प्रणाम करना है जो भी आपके घर में आए बड़ा और ममा पपा हो जितने भी आपके ग्रैंट पेरेंट्स हो जो भी घर में हो बुवा मौसी तो सब को आपको ऐसे प्रणाम करना है चाजा चाजी क अब आपको आशिरवाद देंगे, ठीके? तो आप बहुत आगे तक जाओगे, बड़ोक आशिरवाद बहुत जरूरी है, understood? तो सुबै सबेरे उठकर बच्चों बड़े जनों को करो प्रणाम लेकर आशिरवाद सभी का शुरू करो तुम अपने काम जब सबका आशिरवाद रहे जाएक है इस सबका शुरूद लेकि हम अपना कुछ काम करते तो हम लोग बहुत अच्छा करते हैं है न यह से मम्मा हमारी help करती है ना पापा हमारे help करते हैं जो भी आपके अल्डर सब्सक्राइब और अच्छा लिखना बहुत अच्छी राइटिंग करना अगर आप यह आप काम करोगे तो बहुत अच्छा होगा अपको मोटिवेट करते हैं तो उससे हमको एक अच्छा feeling आता हम अच्छे से motivate होते हैं हमको पेरेंट्स का अपने आशिरवान मिलता है तो हमारी वो जो blessings होती है हमको लगती है हम लोग बहुत अच्छा करते हैं जल्दी से हम लोग अपना सारा काम कर लेते हैं सारा हमारे बढ़ों का अशिर्वाद चाहिए हमारे ममा का पापा इसका इसका चाहिए सोबै और आप सुबध और शाम, 15 थां नाइट और running good morning क्या प्रणाम जो भी आपको suitable लगे वो आप जरूर करेंगे ठीक है एक अच्छे बच्चे की निशानी होती है भी ठीक है तो एक बर हम फिर से पढ़ ले इसको learn कर लो और आएगा आपके exam में पूछूंगी मैं कि आप सुनाओ ये ठीक है तो चलो सुबह रोज सवेरे उठक बच्चों रोज सवेरे उठकर बच्चों बड़े जनों को करें प्रणाम बड़े जनों को करो प्रणाम लेकर आशिर्वास तभीका शुरू करो तुम अपने काम ठीक है सबका आशिर्वाद लेकर आपका तो एक बार और लान करो देखो रोज सवेरे उठकर बच्चों द प्रणाम फिर लेकर आशिर्वास सभी का शुरू करो तुम अपने काम। रोज सवेरे उठकर बच्चों बड़े जनों को करो प्रणाम। लेकर आशिर्वास सभी का शुरू करो तुम अपने काम। यह चार लाइन्स हैं। तो अनली फॉर लाइन आपको लाइन होनी चाहिए अंडेस्टूट ये आप एक बार बार पड़ोगे तो बेटा लाइन हो जाएगी राइन तो इसको आप करेंगे ओके इस वाली बुक से लाइन करेंगे और आज आपका वर्क है ईसे इमली इसे इमली इसे इमर्ती और इसे एक तारा तो यह आप करेंगे ठीक है वीडियो मिलते ही बेटा आप कम से कम यह ई और यह दोनों कंप्लीट कर लेंगे छोटी और बड़ी ठीक है और एक आप यह उसे उल्लू भी करेंगे ओके चलो आपको दिखाओ क्योंकि आपने स्वर पढ़े हुए है तो एक बर मैं आ पढ़ लिया है ठीक है आ हो गया यह ओके यह चोटी और यह बड़ी ओके और यह उल्लू गट माइपट यह देखो ओ आ इसे ही हमको इसमें करना है ठीक है यह देखो यह चोटी है ना तो हम इसको ऐसे बनाएंगे सुन्दर सुन्दर नीट और क्लीन बनाना है बिभी आप लिखोगे तो आपकी राइटिंग और सुन्दर होती जाएगी ठीक है इरेजर का ज़्याद अस्तमाल नहीं करना है देखो ऐसे यह आपको छोटी बनानी है उसके बाद हम बड़ी बनाएंगे पहले एक छोटा से डंडा फिर कर फिर एक इधर कर फिर ऐसे ओके यह क्या है इसे एक ओके तो यह दोनों पे जब करेंगे और उल्लू बनाएंगे उल्लू तो बहुत एज़ी है थ्री की तरह बनाना है हमको देखो तो देखिए थ्री बनाते हैं न हम लोग ऐसे कॉपी में मैट्स में उसे उल्लू यहाँ पर डेट बेटा जरूर डालते रहना आपना जो जो वर्ग जैसे जैसे मिलेगा आपको तो आप डेट जरूर डालना कॉपी में तो यह तीन पेज आपको करने है अंडरस्टूड य अगर आपको जब याद हो जाएगी तो उसको एक छोटा सा वीडियो बना के भेज़ देना ठीक है चलो see you in the next hour till then take care bye bye